जहाँ तक मेरा अनुभव जाता है और शायद आपका भी, जहाँ सहभागिता होती है, कॉपरेशन होता है, वो चीज़ें ज़्यादा अच्छी चलती हैं बजाय उसके कि कोई एक आदमी दे और सब बांटे। अगर एक जगह सबके पाँच पाँच रुपए भी लगे हैं एक पुल बनाने में, और किसी के पचास हज़ार भी लगे हैं और किसी के पाँच लाख भी, तो पाँच रुपए वाला भी उसके प्रति कंसर्न होता है, शायद उससे ज़्यादा जिसके पाँच लाख लगे। तो वो इतना कोशिश करता है कि ये पुल टूटे ना, उसको खैरात भी नहीं लगती है कि मैं मेरा भी इसमें सहयोग रहा है, मैं चल रहा हूँ, तो अपना समझ के उस पर आगे बढ़। तो जब भी चीज़ें अपना समझ के आगे बढ़ी जाती हैं वो जाहिर है कि बेहतर रूप से बढ़ेगी। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम अगर देखें तो सरकार ने सब चीज़ अपने हाथ में ले ली, अब बांट रहे हैं। तो पहले चीज़ ये है कि आपने ली ही क्यों? जब पुनः बांटना ही है तो आप लो ही मत, आप कम लो, उतना ही लो कि कभी कोई आपदा आ जाए तो उसके प्रबंधन के लिए जो जरूरी हो उतना आप रखें कि छोटे छोटे समूह उस समय उतनी आपदा को नहीं झेल पाएंगे तो करना। तो जैसे मान लो बाढ़ आ गई कश्मीर में, पिछले साल उत्तरांचल में आई, फिर उसके पहले पाकिस्तान में आई, बांग्लादेश में आती रहती है, बिहार में बाढ़ आती रहती। तो आपदा के समय उसके प्रबंधन के लिए आप कुछ चीजें रखें वो बेहतर है। लेकिन आप सारी चीजें अपने पास ले आएं और फिर उसमें बांटें तो एक ये लगता है कि कोई ऊपर वाला बांट रहा है तो जितना लूट सको उतना लूट लो। इतने सारे बिचौलिए हो जाते बांटने वाले कि जैसे खाने में बहुत सारे रसोइये हो जाएं तो बच्चों तक खाना ही नहीं पहुंचता, रसोइये ही खा जाएंगे, कच्चे ही खा जाएंगे। एक कुक तो अच्छा बनाएगा, बहुत सारे कुक खराब ही नहीं करेंगे, खा जाएंगे पहले। तो आज हालत वैसी ही है। तो पहली चीज कि आपको जरूरत आपदा प्रबंधन से ज्यादा रखना ही नहीं। इसका मतलब है कि सरकार पहले टैक्स कम करे, उसी से तो इकट्ठा होता है ना अनाज। अब आपने टैक्स कम कर दिया और पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम एकदम से धीरे धीरे बंद किया, तो तब क्या होगा कि आप ये भी कहें साथ साथ कि नहीं, आपको अपने प्रबंधन स्वयं करने हैं, भूखों को खाना दें आप, तब आपको जैसे एक कोऑपरेटिव मूवमेंट छोटा सा गुजरात में चला, अमूल उसका उदाहरण है। और भी कई कई जगह चले हैं जो छोटे छोटे लेवल पे आए दिन अखबारों में आते रहते हैं उनकी सफलता की कहानी, और बहुत सारों की असफलता की कहानी भी आती है जो गैर सरकारी संगठन है, एन जी ओ है उसकी। तो जब आप टैक्स कम करेंगे तो जनता के पास थोड़ा पैसा बचेगा। गेहूं कम लेंगे तो गेहूं बचेगा ना, वो कहाँ जाएगा, सड़ भी सकता है। लेकिन आप कहो कि अपने संगठन में, अपने समाज में आप जो डेस्टिट्यूट हैं, बेसहारा हैं, या जिनको उस दिन की कमाई नहीं हो पाई, वो व्यवस्था आप स्वयं करें। तो जब समाज उस व्यवस्था को करेगा तो सबकी सहभागिता। सरकार एक काम जरूर कर सकती है कि भीख मांगना बंद कराना है, तो जिम्मेदारी समाज की हो जाएगी कि वहां भिखारी रहेंगे। तो इसके दूरगामी परिणाम होते हैं। लेकिन जहां तक लंगर की आपने बात कही, तो व्यक्तिगत अनुभव है कि पिछले छह वर्षों में हमारी भूमिका दो तीन लंगरों शुरू कराने में रही। तो एक लंगर डिस्ट्रिक्ट टीकमगढ़ मध्य प्रदेश में, भारत में शुरू हुआ और उसमें हमने जो प्रारंभिक मीटिंग हुई उसमें बोला कि हम पचास हजार रुपये देंगे, और बाकी लोगों ने भी कहा कि हम ये बर्तन देंगे, हम साल भर का मसाला देंगे। किसी ने कहा हम गेहूं देंगे एक बोरा, किसी ने कहा हम एक एक महीने की सब्जी देंगे। तो इस तरह से पहले दिन इतना पैसा आया कि बर्तन खरीद सकें और कुछ शुरू हो। ध्यान पड़ता है कि दो हज़ार आठ पंद्रह अगस्त को शायद शुरू किया था और आज छह बरस उसको हो चुके हैं। तो इस छह वर्षों के दौरान हमसे किसी ने पचास हजार रुपये मांगे नहीं और वो लंगर चल रहा है। तो शुरुआती खर्चे में जरूर बर्तन वगैरह का और शुरुआत की जगह का कुछ प्रबंधन के लिए ज़्यादा पैसा चाहिए होता, लेकिन जो रोज़मर्रा की चीज़ें हैं वो वहाँ पे किसी की बर्थडे है, किसी की माँ की बरसी है, पिता की बरसी है, श्राद्ध का महीना है, या किसी की वैसे ही इच्छा हुई कि समाज में खिला दें, आज बच्चे का स्कूल में फर्स्ट आया है, तो इस तरह से जो खाना चल रहा है वो पिछले छह वर्षों से चल रहा है। उसमें एक बार और भी ऐसा आया कि एक सज्जन उसमें थोड़े ज़्यादा पैसे देते थे, कमाई ज़्यादा हो गई जैसी भी। एक बार उन्होंने कहा कि यार हम कब तक पैसे देंगे, तो मेरा था कि लंगर बंद कर देते हैं। तो जब हमने लोगों से चर्चा की वहाँ पे, तो उनका कहना क्या इनके पैसे से लंगर चल रहा अकेला, ये दे रहे थे इसलिए इनसे ले रहे थे, लंगर तो हमारे समाज का है, हम चला रहे हैं ना, तो हम सब कंट्रीब्यूट कर लेंगे। और उस दिन साठ सदस्य बने जो एक नियमित राशि हर महीने दे, और उस राशि से वो बैंक बैलेंस की तरह ही है, क्योंकि खाने का तो पैसा जो बर्थडे है, डेथ एनिवर्सरी है, मैरिज एनिवर्सरी है, उसके स्पॉन्सरशिप से ही चल रहा है। और वहाँ लंबे समय में ये हुआ कि जो डेस्टिट्यूट हैं वही खा रहे हैं। तो शुरुआती रूप में जरूर कुछ लोग भीड़ बढ़ी कि चलो फ्री में खाना मिल रहा है। तो रोज खाना जब मिला तो उनने कहा तुम्हारे घर तो खाना है क्या, ये फालतू का नहीं है, घर में खाया करो। और उसको भी शर्म आती है कि रोज रोज कौन खाए। तो वहाँ कुछ अच्छे उदाहरण आए कि एक साइकिल रिक्शा वाला आता है, जिस दिन उसको कमाई नहीं होती वो आके खा जाता है, एक टाइम खाना मिलता है। और लोगों का कहना है कि भगवान कहते हैं कि एक बार मेहनत से खाना है और एक बार हम खिलाएंगे। तो शाम को लंगर मिलता है और उसमें जिसका पेट नहीं भरा हो वो आके खा सकता। तो लंगर एक वो जो शाम को भूखे पेट ना सोए उसकी व्यवस्था है। उसमें बहुत सारे बुजुर्ग लोग हैं, बड़ा अजीब है, जिनके बच्चे पैसे नहीं भेजते या बच्चे नहीं हैं, तो ऐसे लोग बीस बीस रोटी भी खाते और वो किसी को कोई दिक्कत भी नहीं है। दूसरा चीज जो उसमें महत्वपूर्ण है कि खाना बनाने वालों का पैसा दिया जाता है, वो एम्प्लाई है, कर्मचारी हैं। और वहाँ ये भी हुई बात कि उसमें सहयोग हो, लेकिन उसमें जब गुणवत्ता की बात आई तो उसमें कहा गया कि नहीं, खाना बनाने वाले परमानेंट रखो, क्योंकि बीमारी नहीं होनी चाहिए खाने से, पेट खराब नहीं होना चाहिए। उसके साथ तीसरी चीज जो आई कि बर्तन कौन धोएगा, तो उसमें मेरा अनुरोध था कि जो खाना बनाने वाले बर्तन हैं वो खाना बनाने वाला धोए, और जो खाने वाले बर्तन हैं उसके लिए कोई कर्मचारी ना रखा है, जो जो खाए वो धोए। और जिस दिन मैंने कहा कि झूठे बर्तन धोने के लिए कर्मचारी रखोगे, लंगर बंद हो जाएगा, क्योंकि उसमें सहभागिता खत्म हो जाएगी, काम को छोटा बड़ा समझा जाने लगेगा। हमें ध्यान है कि रजनीश आश्रम में हम गए, दो हज़ार दो की बात है, तो वहाँ भी लंगर चलता है एक तरह से, पंद्रह बीस रुपए में तब था। तो उसमें सारे काम तो होते हैं कोऑपरेटिव से, लेकिन बर्तन धोने का काम एम्प्लाई करते हैं और ऑटोमेटिक मशीन लगी। तो जब हमने पूछा वहाँ कि जब रजनीश थे तब भी ऐसा होता था, बोले नहीं तब तो सब धोते थे, विनोद खन्ना भी धोते थे जो बड़े फिल्म स्टार। तो हमने कहा कि ये लंगर कितने दिन चलेगा, उस पर शंका है, ये तो होटल हो सकता है कल के दिन। तो जितने भी सामूहिक सहभागिता के उदाहरण हैं उसमें झूठे बर्तन धोने की व्यवस्था उन्हीं को करनी चाहिए जो खाना खाते हैं। दूसरा लंगर जो शुरू हुआ उसमें एक बहुत धनाढ्य बंदे थे, उनका कहना था दस लाख रुपए दे देंगे फिर पैसा आता रहेगा चल जाएगा, और उन्होंने डेढ़ दो लाख रुपए पर मंथ देना शुरू किया। और बड़ा ताज्जुब हुआ कि वो लंगर छह महीने में बंद हो गए। जैसे ही पैसे आने बंद हुए वैसे ही लंगर। बहुत सारे वैष्णो देवी पे चल रहे थे वो भी बंद हुए हैं, उसमें बहुत रईस लोगों ने चलाए थे, वो नहीं चले। तो जो समाज सहभागिता से चलाएगा वो चलेंगे, वो चाहे मस्जिद में कुरान खानी के नाम से चले, गुरुद्वारा में लंगर के नाम से चले, मंदिरों में अन्नकूट के नाम से चले, या चर्च में चले, जहां भी चले उसमें समाज की सहभागिता होनी चाहिए। क्योंकि खाने वाले को ऐसा नहीं लगना चाहिए कि वो भिखारी है। जैसे ही अनुभव आया कि भिखारी है तो सामान्य जन का वहां जाना बंद हो जाता है। तो अगर हम गुरुद्वारे में और गोल्डन टेम्पल में लंगर की बात करें तो हम दो तीन बार वहां खाए हैं। तो मेरी पत्नी ने कहा कि जितने का खाना खाओ उतना पैसा तो कम से कम वहां चढ़ा के आओ, ज्यादा हो जाए तो बहुत अच्छा। और वो खाना हम लोगों ने प्रसाद के रूप में खाया, भोजन के रूप में नहीं खाया। और जितने का खाया उससे ज्यादा पैसे अगर हमारे सामर्थ्य थी तो हमने वहां श्रद्धा के साथ चढ़ाने की कोशिश की। कुछ कोशिश की कि हम वहां खाने के काम में मदद दे सकें, प्याज छील सकें, आलू छील सकें, झाड़ू लगा सकें, कुछ और काम अगर हमको एक दिन के लिए मिल जाए तो हम कर सकें। तो ऐसी हम लोगों की आस्था रही और ऐसे बहुत सारे लोग मिले जो इस तरह के काम करना चाहते हैं, खाने को प्रसाद के रूप में ग्रहण करेंगे और बाकी। और भारत में तो बहुत सारे रिटायर्ड लोग जो सरकारी सेवा से रिटायर हैं, ऐसी उनकी इच्छा भी रहती है कि कोई काम मिल जाए जो इज्जतदार हो। तो चूंकि मंदिर मस्जिद किसी की बपौती नहीं होती है, किसी के घर में लंगर नहीं चल रहा है, इसलिए वहाँ समाज इसको अपना मानता है और वहाँ सब लोग सेवा करने के लिए फ्री।
उनको कोई रोकता भी नहीं है, कोई बहुत ज़्यादा कंट्रोल नहीं होता है, इसलिए लोग अपना मानते हैं। और कोई करता भी है कि ये मेरा है तो झगड़ा हो जाता है कि नहीं तेरे भगवान जी का तेरे बाप के ही अकेले, हमारे भी, ऐसा भी होता है। और ऐसा एक स्वस्थ परंपरा को बनाता भी कि नहीं वो सामूहिक है। तो ऐसे हमारे अनुभव रहे। अब प्रश्न ये आता है कि फ्री में खाना खा के लोग आलसी तो नहीं हो जाएंगे? तो मेरा अनुभव तो यह है कि सरकार द्वारा दो रुपये एक रुपये फ्री में अनाज देने से ज़्यादा आलसी, ज़्यादा बदमाश हुए लंगर में खाने वाले एक श्रद्धा के साथ खाते हैं कि मंदिर में खा रहे हैं, कुछ तो इज्जत रखो। परसने का पैसा नहीं लगता है, बनाने का पैसा थोड़ा बहुत लग जाए लग जाए, और एक प्रसाद के रूप में जब ग्रहण करते हैं तो उसकी पवित्रता और उसकी खुशबू हमें तो हमेशा अलग आई। तो मेरा सोच तो है कि ये ज़्यादा बेहतर तरीके से चल सकता है। ज़रूरत है कि थोड़ा हम कर ढांचे में सुधार करें और इसके साथ कुछ और भी काम जोड़ें जिससे कि लोग अगर करना चाहें तो आसपास की सफाई है, कुछ नीतिगत शिक्षा है, कुछ पारिवारिक कलह के विवाद हैं, कुछ शादी ब्याह की चर्चा है, कुछ सामाजिक चर्चा है, सामाजिक सुरक्षा है, ये चीज़ें धीरे धीरे शामिल हो सकती हैं। तो शुरुआती रूप में तो भूख से निदान हो समाज में, उसके लिए लंगर या इसका कोई भी नाम ले, अन्नकूट, कुरान खानी, जैसा भी ले, वो शुरू होना चाहिए। और भगवान ने अगर हमको हिम्मत दी तो हम इस दिशा में अगले कदम बढ़ाएंगे।